दोस्तों नमस्कार, मैं Rajnish Kumar PVR aquaculture farm से। कैसी है मेरी PVR Aqua फैमिली? आशा करता हूँ सब सब स्वस्थ होंगे और बिजी हैं एक्वाकल्चर में आजकल अपने हार्वेस्टिंग में। और बहुत सारे न्यू बिगनर्स बहुत ही फुल एनर्जी के साथ और फ्लैग को लेके आ रहे हैं इस इंडस्ट्री में। और आने वाले दो तीन साल इस इंडस्ट्री में आप देखिएगा, हर स्टेट में, हर डिस्ट्रिक्ट में बहुत ही अच्छे फार्मर्स जो टी ट्वेंटी के प्लेयर्स होंगे वो निकल के आएंगे। लेकिन मैं ये भी बताना चाहूँगा, हर इंडस्ट्री का पिरामिड स्ट्रक्चर होता है। आप ये बिलीव रखिए, अगर हंड्रेड बंदे इन करेंगे तो दस बंदे ही टॉप पे जाएंगे, पूरे हंड्रेड परसेंट बंदे सक्सेस नहीं होंगे, क्योंकि उनके जो फेलियर के रीजंस हैं वो उन्हें भी पता है। मैंने एक वीडियो भी इसमें बहुत टाइम पहले शूट की थी कि fish farming के फेलियर के रीजंस क्या हैं। तो ये टाइम टाइम पे मैं लोगों जो मिलते हैं या जो ट्रेनिंग में आते हैं या अपनी मैं वीडियोस में बीच बीच में छोटे छोटे कैच छोड़ देता हूँ, इसीलिए कि जब भी आप करें तो उसमें शिद्दत, अपनी एनर्जी लगा के करें। अगर आपको fish farming पूरा कल्चर करना है, उसमें एक नाम कमाना है, तो आप ये देख लीजिए कि आपका एनर्जी लेवल क्या है उस इंडस्ट्री के लिए। वो इंडस्ट्री भी आपको बाउंस बैक हंड्रेड परसेंट करेगी और आप बहुत अच्छा उसमें काम करेंगे। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि पांच इसेंशियल न्यूट्रिएंट्स फिश के क्या हैं। दोस्तों, हम मैं आपको शेयर करना चाहूँगा कि जो फिश की ग्रोथ है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल फीड जो हम उसको खाना देते हैं। अब खाना किस इंग्रेडिएंट्स, किन किन मटेरियल से वो बना हुआ है, ये डिपेंड करता है। तो मेनली हमारी पांच चीज़ें होती हैं, प्रोटीन्स, लिपिड्स, कार्बोहाइड्रेट्स, आपके मिनरल्स और विटामिन्स। ये पांच मेन कंपोनेंट हैं किसी भी फीड के। और पूरी इंडस्ट्री में आपकी जो प्रोडक्शन कॉस्ट है वो सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट इस पांच चीज़ों के आसपास घूमती रहती है। बहुत सारी वीडियोस मैंने देखी भी हैं, बनाई भी हैं, बहुत सारे फार्म भी विजिट किए हैं। लोगों का फोकस रहता है कुछ भी करके फीड कॉस्ट को मिनिमाइज किया जाए। मेरा फोकस रहता है कि फिश के प्राइस को बढ़ाया जाए। दोस्तों, अगर हम फिश को एक क्वालिटी फीड नहीं देंगे तो ग्रोथ कैसे करेगी? सबसे बड़ा हमारा जो कैच है वो यही है कि हम फीड कॉस्ट को मिनिमाइजेशन पे फोकस ना करें, हम फिश की कॉस्ट जो मार्केटेबल प्राइस है उसको बढ़ाने पे फोकस करें। हम जो मछली को फीडिंग कराते हैं उसका ऑब्जेक्टिव क्या है? उसकी हेल्थ अच्छी हो, ऑप्टिमम ग्रोथ हो, ऑप्टिमम उसकी यील्ड निकले और वेस्ट मिनिमम हो।
हमारा वाटर पैरामीटर्स मेंटेन रहे, यही हमारा पर्पज़ है उसको फीड का, फीडिंग कराने का। जो हमारा प्रोटीन है, प्रोटीन हम यूज़ होता है उसकी फिश की ग्रोथ के लिए और सोर्स ऑफ एनर्जी है। हमें पांचों कंपोनेंट का लॉजिकली, टेक्निकली हमें नो how भी पता होना चाहिए कि उस कंपोनेंट का फिश के लिए क्या यूज़ है। अगर आप एक हाई प्रोटीन वैल्यू फीड दे रहे हैं और एक लो प्रोटीन वैल्यू दे रहे हैं तो आप उसमें तभी एनालिसिस कर पाएंगे जब उसकी ग्रोथ के कुछ फिगर्स, कुछ एनालाइज, कुछ एक महीने बाद उसका चार्ट कि पहले हमारा स्टॉक क्या क्या टाइम था जब हमने उस वाटर बॉडी को प्रोटीन खिलाया तो क्या था, और उसी सेम सिनेरियो में हमने दूसरा प्रोटीन खिलाया तो क्या रिजल्ट निकला। <coughs> मेरी अपने किसान भाइयों से रिक्वेस्ट है, आप जो भी खिला रहे हो खिलाइए, किसी एक पॉन्ड में जो आपके यहाँ ईजिली अच्छी कंपनी का फीड अवेलेबल हो, एज ए एक्सपेरिमेंट बेस एक पॉन्ड में वो खिलाइए, बाकी में जो आप खिला रहे हो वो खिलाइए। एक क्रॉप में आपको उसको प्री पोस्ट एनालिसिस मिल जाएगा कि आप कहाँ लैग कर रहे हैं, क्या आपको नहीं करना है, क्या आपको करना चाहिए। जो हमारे लिपिड्स रहते हैं वो हमारे एनर्जी, हमारे सोर्स ऑफ एनर्जी हैं और जो सेल मेम्ब्रेन को मेंटेन करते हैं। देखिए फिश आपने डेवलप तो की, एक फिश है कि जो ग्राम के पोखर में डेवलप हो रही है, एक आपके पोखर में डेवलप हो रही है। जो आपका प्राइस है वो दो सौ रुपये किलो बिक रहा है। चार दिन तक जो बायर्स हैं, रिटेलर्स हैं, वो वेट कर रहे हैं आपकी फिश लेंगे, क्योंकि जो एंड यूजर लेके गया वो उससे रिक्वायरमेंट कर रहा है। एक पोखर की मछली है जिसकी आपने ट्रैवल करा दी तो वो ट्रैवल स्ट्रेस में ही डेड हो गई, उसका प्राइस डिप हो गया। तो दोस्तों <coughs> आप सोचिए ऐसा क्या है, कहीं ना कहीं उस बॉडी में एनर्जी नहीं है, कहीं ना कहीं उस बॉडी में कोई सोर्स नहीं है, कहीं ना कहीं वो इतनी डेवलप नहीं हो पाई है, वो रेजिस्टेंस नहीं कर पाई है अपने आप में। तो आपको जो पांचों इंग्रेडिएंट्स हैं वो पांचों किसी भी सोर्स के माध्यम से फिश को देने हैं। जो हमारे कार्बोहाइड्रेट्स रहते हैं, जैसे कि हमारा राइस हुआ, ब्रेड हुआ, तो ये सब लोग बाग देते हैं अलग अलग। बहुत सारे लोग चपाती खिलाते हैं, कोई पुरानी एक्सपायर्ड ब्रेड खिलाता है, तो इससे हम कहीं ना कहीं वाटर को भी पोल्यूट करते हैं। तो मेरा फोकस तो रहता है कि आप simple success formula in agri in aquaculture, follow the proven farmer. आप ऐसा समझ लीजिए, जो एक अच्छा फार्मर है, अच्छी ग्रोथ कर रहा है, आप उसे फॉलो कीजिए। सिंपल ये रूल रखना चाहिए आपको। जो विटामिन्स हैं, विटामिन्स क्या करते हैं कि जो भी आपके प्रोटीन या लिपिड के जो वो सपोर्ट सिस्टम है, आप ऐसा समझ लीजिए, वो वाटर सोल्यूबल भी हो सकते हैं, फैट सोल्यूबल भी हो सकते हैं। जैसे विटामिन सी बड़ा मेन काम रहता है। जो हमारे मिनरल्स रहते हैं वो हमारी जो बॉडी है उसको रेगुलेट करते हैं, रेगुलेट बॉडी फंक्शंस, वो हमारे मिनरल्स का काम है। तो मिनरल्स का अलग काम है, वो मिनरल्स हमारे वाटर में कितने होने चाहिए, फीड में कितने होने चाहिए, विटामिन्स का अलग काम है, कार्बोहाइड्रेट का अलग, लिपिड का अलग, प्रोटीन का अलग, सारे पांचों कॉम्बिनेशन का काम है मछली अच्छी ग्रोथ करे, मछली डिजीज़ फ्री रहे, आपका जो यील्ड है, जो आपकी क्रॉप निकलनी है वो अच्छी निकले और आपका वेस्ट मिनिमम हो। तो दोस्तों आप चाहे कॉमर्शियल फीड यूज़ करें, चाहे होममेड फीड यूज़ करें, चाहे अलग अलग इंग्रेडिएंट्स लें, आपको उसका क्रूड प्रोटीन क्या है और उसका रॉ प्रोटीन क्या है, सब चीज़ों के बारे में आप जानिए, जानने की कोशिश कीजिए कि आप जो प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हैं उसमें कौन सा कितना कंपोनेंट है और उस कंपोनेंट का मछली की बॉडी पे क्या इंपैक्ट है। सिंपल। अगली मेरी चार पांच वीडियो इन कंपोनेंट को मैंने डिस्क्राइब किया है कि प्रोटीन किस में आपको मिलेगा, किस में अच्छा होगा, कार्बोहाइड्रेट आपको किस में मिलेंगे। तो अगली पांच वीडियो मेरी आप सब फार्मर्स, बिगनर्स और एग्जिस्टिंग जो मेरे फार्म्स कर रहे हैं और अच्छी यील्ड नहीं निकाल पा रहे हैं, तो आप निराश ना हो। Follow the best proven methods of the industry अच्छी ग्रोथ के लिए और अच्छी फार्मिंग के लिए। बने रहिए अपने PVR Aqua YouTube channel पर और जानते रहिए एक्वाकल्चर से रिलेटेड सारी बातें। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, जिससे कि पेनिट्रेशन बढ़े और फार्मर को ये नॉलेज मिले और वो उसको इम्प्लीमेंट भी करे। धन्यवाद।